हाई फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं 50 वाट का सोलार पैनल अन्बॉक्सिंग एंड रिविव करूंगा और इस सोलार सेटप को लगाने से आपका लाइट बिल भी कम होगा तो यह हमारा लोन सोलार की तरफ से आने वाला 50 वाट का सोलार पैनल इनके वेबसाइट पर आपको सभी प्रकार के सोलार पैनल और इन्वर्टर्स और चार्ज कंट्रूलर्स देखने को मिलेंगे यहाँ पर आपको सोलार पैनल के बैक साइड में वारंटी काड मिलेगा इसको आप समार के जरू रखिएगा यहाँ पर 50W का solar panel 21W output देगा और 2.1A का इसका output है तो चलिए अभी solar charge controller के बारे में बात करते हैं यह lum solar का 12W 10A का एक charge controller है इसमें आपको manual card भी मिलता है और इसे में एक warranty card है यहाँ पर solar panel का wire connect होगा यहाँ पर हमें solar panel का थार connect करने के लिए 1.5 mm का wire use की जेगा या फिर 2.5 mm का और यहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ी की DC tube light की क्योंकि इस setup में आपको यह भी इंफ्लूट करना होगा यह tube light 5W का आपको मिलेगा यह tube light की तार की और body material की quality अच्छी है जैसे कि यहाँ पर switch button का भी अच्छे quality का इस्तमाल किया गया है दो टिबलेट की प्राइस 600 रुपए मतलब की 300 रुपए का एक है इसकी quality चेक करने के लिए मैंने इसको open किया है तो यहाँ पर आप इसको quality देख सकते हो इसकी heat sink की और इसके अदर जो भी components लगे है अच्छे quality के components और ज्यादा components लगे है तो इसलिए LED LED से खराब नहीं होगी इसके खराब होने का chance बनता ही नहीं है तो total 12 LED से इसके अंदर है और आप इस ट्यूबलाइट को भी खरीच सकते हो इस setup में तो इस charge controller के 3rd वाले लेक पर हम ट्यूबलाइट को connect कर रहे है यहाँ पर आपको 12V का output मिलेगा और यही से आप DC fan को भी जॉइंट कर सकते हो लोड पर या फिर आप डायरेक्ट बैटरी पर भी जॉइंट कर सकते हो और यहाँ पर यह 12V के LED स्टीप है आपको इसे बैटरी स या फिर कई से भी यूज नहीं करना चाहिए कि कि इसकी रोशनी ज्यादा होने के कारण यह बैटरी को जल्दी से डिश्यार्ज करता है और यहाँ पर हम बैटरी के दोनों तार को जॉइंट कर लेते हैं यहाँ पर बैटरी करेंट होगा तो इसको टेस्टिंग करने के दिन में ही उसकर सकते हो क्योंकि हमने इसमें जो बैटरी लिए च Auntyh के लिए है तो इसे के वज़े ages को आप राच में इसे यूस नहीं कर सकते हो दिन में ही इसी यूस कर सकते हो तो यहां पर हमें सोलर पैनल से 21 वोल्त मिल रहहे है और इसमें आपको आपको???? मिल जा चार्ज कंट्रोलर में जब तक हम बैटरी को जॉइन नहीं करेंगे ये दोनों बैटरी के तार तब तक ये ऑपरेट नहीं होगा और भाई जब आप इस पर इंवर्टर को यूज करना चाहते हो जैसे कि दिन में लाइट, फैन, टीवी वगरा चलाना चाहते हो तो आपको क्य करना होगा, प्योर साइन वे का इंवर्टर आपको खरीजना होगा, साथ सो वाट का, स्क्वेर वे का इंवर्टर मतले ना, देखिए बैटरी चार्जिंग का इंडिकेटर ये ओन हो गया है, बैटरी चार्ज हो रही है, और यहाँ पर मैं टीव लाइट को आउन कर लेता तो यह 5 वाट का टीव लाइट है, अच्छी रोशनी है इसकी, चार्ज कंट्रोलर के लोड़ पे आप DC टीव लाइट, DC बल्ब, DC फैन वगरा जोइन कर सकते हो, उसे यूज कर सकते हो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, इसकी बैटरी की चार्जिंग हो रही है, चार्ज क कर सकते हो, स्क्रीन के चमकने के कारण मुबाइल में देख नहीं रहा है, कि मुबाइल चार्जिंग हो रही है, या फिर नहीं, लेकिन फोन चार्जिंग हो रही है, तो अभी मेरे पास है एक 100 वाट का इनवर्टर, तो चलिए मैं चेक कर लेता हूँ, इस बैटरी पर यह व देख रहा है, इसलिए ऐसा कम गलो कर रहा है, लेकिन यह फुल गलो ही कर रहा है, तो पाच वाट का ट्यूबलाइट भी इसमें भी गलो कर रहा है, मतलब दोनों एक साथ, इनवर्टर बगेरा, यह है 9 वाट का एक LED बल्प, तो इसे भी मैंने यूज़ कर रहा हूँ, मेरे पास जो नहीं है, लेकिन आप कभी भी बड़ा वाला DC फैन ही खरी दिएगा, तो आई होप कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो को लाइक, शेर, सब्स्क्राइब ज़रू करना, लूम सोलर के प्रोड़क्स की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक् बाचे काउर चलू किजिएगा,